नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं इतिहास के पन्ने मेरी नज़र में। इन दिनों जब लगभग हर भारतीय नागरिक की निगाहें Supreme Court के अयोध्या के फैसले पर टिकी हुई हैं, हम बात करेंगे एग्जैक्टली 30 साल पुरानी दो घटनाओं की। बात नवंबर 1989 की है और भारत में आम चुनाव की तैयारी चल रही थी। पांच साल पहले 400 से ज्यादा लोकसभा सीट जीतने के बावजूद राजीव गांधी की नैया डगमगा रही थी। कई कारण थे, लेकिन विपक्ष के पास सबसे बड़ा हथियार Swedish howitzer field guns Bofors था। करप्शन के चार्जेस अभी साबित नहीं हुए थे, लेकिन 1989 तक राजीव गांधी परसेप्शन बैटल हार चुके थे। गली गली में शोर है, राजीव गांधी चोर है, ये नारा भारत की गलियों में गूंज रहा था। हिंदुस्तान में चुनावी दंगल से अलग एक और लॉन्ग प्लेइंग रिकॉर्ड चल रहा था। यह मुद्दा था बाबरी मस्जिद और राम जन्मभूमि विवाद का। इस मसले के ट्विस्ट और टर्न्स ने आने वाले चुनावों को बहुत प्रभावित किया। साथ ही देश की राजनीति, सेकुलरिज्म के मायने और सामाजिक भाईचारे को पूर्ण रूप से प्रभावित किया। बहुत हद तक जो परिवर्तन भारत की राजनीति में आज हमको दिखाई देता है, उसकी नींव नवंबर 1989 में रखी गई थी। एक तरफ हिंदुस्तान में लोगों के बीच दूरी बढ़ने की तैयारी हो रही थी, वहीं दूसरे तरफ भारत से कई हजार किलोमीटर दूर जर्मनी में लोग आपस में बैर रखना बंद करने की तरफ एक अहम कदम उठा रहे थे। संयोग की बात है कि दोनों घटनाएं एक ही दिन घटित हुई, 9 नवंबर 1989 को। हिंदुस्तान में कार्यक्रम के ऑर्गेनाइजर्स ने सब कुछ खत्म हो जाने के बाद उस दिन शाम को ऐलान कर दिया कि देश में हिंदू राष्ट्र के नींव रख दी गई है। जाहिर सी बात है कि इस दावे से सांप्रदायिक तनाव बढ़ा था और हिंदू मुसलमान के बीच की खाई और गहरी हो गई थी। दूसरी तरफ जर्मनी में ये दिन फॉल ऑफ बर्लिन वॉल के तौर पर मशहूर है।
शीत युद्ध या कोल्ड वॉर के हाइट पर अगस्त 1961 में ईस्ट जर्मनी की सरकार ने बर्लिन शहर के ठीक बीचों बीच सिर्फ दो सप्ताह में बर्लिन वॉल उठाई थी। लगभग तीन दशक तक ये दीवार दो दुनियाओं के बीच की सिंबॉलिक डिवाइडिंग लाइन बनकर खड़ी रही। 1980 के दशक के अंत तक ईस्ट यूरोप के कई देशों में विरोध की भावना सनसनी फैला रही थी। ईस्ट जर्मनी में भी सरकार जनता के गुस्से को काबू नहीं कर सकी। फाइनली ईस्ट जर्मनी की सरकार ने ऐलान किया कि जनता वेस्ट जर्मनी और वेस्ट बर्लिन जा सकते हैं। हजारों लोग इतने एक्साइटेड हो गए कि वे फॉर्मल एंट्री के पहले ही दीवार को फांद कर और बर्लिन वॉल को खुद तोड़कर अपने बिछड़े देशवासियों से मिलने वेस्ट बर्लिन चले गए। वेस्ट बर्लिन का फॉर्मल डेमोलिशन जून 1990 को शुरू हुआ और जर्मन रीयूनिफिकेशन का प्रोसेस अक्टूबर 1990 को संपन्न हुआ। भारत में लेकिन इंतजाम किसी और इमारत को डिमोलिश करने के लिए हो रहा था, लेकिन बाबरी मस्जिद के डेमोलिशन के पहले कई किस्म की और तैयारियां करनी जरूरी थी। जर्मनी का विभाजन, बर्लिन वॉल का उठना, उसका टूटना, जर्मन रीयूनिफिकेशन की कहानी इतिहास के कुछ ही पन्नों में सिमट के रह जाती है। लेकिन बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि का इतिहास बहुत लंबा और कई पहलुओं को टच करता है। एक तरफ तो ये मुद्दा ऐतिहासिक डिस्प्यूट है, क्या बाबरी मस्जिद बाबर ने किसी भव्य राम मंदिर को तोड़कर बनवाया था? क्या ये क्लेम आर्कियोलॉजिकली स्थापित होता है? लीगली जिस जमीन पर दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से पूर्व बाबरी मस्जिद स्थित थी, किसकी है? क्या ये मुस्लिम पार्टीज की है या फिर केस में हिंदू पार्टीज की? और फिर सबसे अहम बात जो sagh parivaar के नेताओं ने उठाई थी, राम मंदिर के मामले में आस्था सबसे बड़ी बात है। हिंदू अगर मानते हैं कि अयोध्या में उसी जगह पर राम जी का जन्म हुआ था और वहां एक भव्य मंदिर था, तो सबको ये बात मान लेना चाहिए। ये बातें तो अदालत तय करेगी कि वो सही है या गलत है, मगर इस विवाद के इतिहास के कई पहलुओं को समझना बहुत जरूरी है। सब जानते हैं कि दिसंबर उन्नीस सौ उनचास तक बाबरी मस्जिद में मुसलमान नमाज अदा करने जाते थे। एक सर्द रात पूरी तैयारी के साथ कुछ हिंदू गुटों ने जबरदस्ती राम, सीता और लक्ष्मण की मूर्तियां मस्जिद के अंदर रख दी। अगले दिन सुबह अगले दिन सुबह सुबह ये हल्ला हो गया कि रामलला प्रकट हो गए। क्या मूर्तियों को इस तरह जबरदस्ती इंस्टॉल करने को प्रकट होना कहा जा सकता है? क्या मूर्तियों को हिंदू पद्धति से वहां स्थापित किया गया था? अफसोस है, इस घटना के बाद स्थानीय एडमिनिस्ट्रेशन ने मस्जिद को खाली करवा के उसको विवादित ढांचा घोषित कर दिया और ताला लगा दिया। लेकिन साथ ही पंडित नियुक्त कर दिए गए ताकि पूजा अर्चना हो सके। कोई सेफगार्ड्स नहीं रखे गए जिससे मुसलमान नमाज वहां जाके पढ़ सके। एक तरह से मुसलमानों के लिए उनका धर्म स्थान आउट ऑफ बाउंड्स डिक्लेयर हो गया। वैसे भी उस पीरियड में जब मुसलमान धीरे धीरे अपना सब कुछ छोड़कर पाकिस्तान चले जा रहे थे, अयोध्या फैजाबाद में उनके प्रॉपर्टीज पर अक्सर हमला होता था। उन्नीस सौ उनचास से 1986 तक स्थिति ऐसी ही रही। कोर्ट केसेस की सुनवाई फैजाबाद में धीरे धीरे चल रही थी और बाबरी मस्जिद पे ताला बरकरार था। हर साल अयोध्या में कई हिंदू उत्सव होते थे, मगर बहुत ज़्यादा लोग उस डिस्प्यूटेड श्राइन के दर्शन करने के लिए नहीं जाते थे। अचानक फरवरी 1986 में एक फैजाबाद कोर्ट ने बाबरी मस्जिद का ताला खोलने का आदेश दे दिया। साथ ही ये कहा कि हिंदू दर्शनार्थी ढांचे के अंदर जा सकते हैं। इस कोर्ट ऑर्डर से बाबरी मस्जिद डी फैक्टो मंदिर में तब्दील हो गया। तीन साल विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल ने अलग-अलग कार्यक्रम चलाए। देश भर में बहुत सारे सांप्रदायिक दंगे भी हुए और इन सब के जड़ में अयोध्या विवाद मुख्य कारण था। जून 1989 को भारतीय जनता पार्टी ने रेजोल्यूशन पास करके राम मंदिर का निर्माण अपने एजेंडा में शामिल कर लिया। ये एक अहम फैसला था। ये रेजोल्यूशन चुनाव के ठीक पांच महीने पहले पास हुआ। उस समय विश्व हिंदू परिषद ने बहुत प्रोवोकेटिव रामशिला पूजन यात्राएं भी लॉन्च की। इससे फिर से बहुत दंगे भड़के, जिनमें से प्रमुख भागलपुर का कम्युनल रायट था। राम मंदिर मुद्दे को नेशनल इशू बनाने में VHP और sagh parivaar के बाकी संगठनों की बहुत इनोवेटिव स्ट्रैटेजी एक बहुत बड़ा कारण था। अब 1989 के जो दो प्रोग्राम थे उनको ही देखिए। उन दिनों टीवी या इंटरनेट नहीं था। मुझे अभी भी याद है 1 फरवरी 1989 को जब इलाहाबाद से विश्व हिंदू परिषद की मीटिंग की खबर आई। अपने दफ्तर में न्यूज़ एजेंसी की टिकर कॉपी को पढ़कर मैं रिएक्शन लेने बाबरी मस्जिद मूवमेंट कोऑर्डिनेशन कमेटी के नेता और रिटायर्ड आईएफएस ऑफिसर सैयद शहाबुद्दीन के पास गया। उन्हें पता था कि बहुत अहम फैसला आने वाला है।
उसके एक दिन पहले उन्हीं के संगठन ने मस्जिद को प्रोटेक्ट करने के लिए हिफाजती दस्ते बनाने की बात की थी। मैंने उनको रामशिला पूजन कार्यक्रम के बारे में बताया और वे गंभीर हो गए। धीरे से कहा, with this programme they will unite all Hindus. उन्होंने एक्सप्लेन किया, लोगों को राम मंदिर के कॉज में सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन हासिल करने के लिए अब आंदोलन में शामिल होकर जोखिम उठाने की जरूरत नहीं है। बस जय श्री राम लिखी इन ईंटों को पूज कर और थोड़ी दूर यात्रा के साथ चलने के बाद इन्वॉल्वमेंट हो जाएगा। जब मैंने 9 नवंबर 1989 के शिलान्यास प्रोग्राम और कार सेवा के बारे में बताया तो उन्होंने दो बातें कही। एक की प्रोग्राम बहुत इनोवेटिव और स्मार्ट है, क्योंकि इससे एक सेंस होगा लोगों के बीच में कि राम मंदिर का निर्माण शुरू हो गया है। शिलान्यास के लिए हिंदू कैलेंडर में देवउत्थान एकादशी का दिन चुना गया। इस दिन अयोध्या में हमेशा बहुत भीड़ होती है। ये वो दिन है जब हिंदू मानते हैं भगवान विष्णु चार महीने के बाद विश्राम के बाद जगते हैं। मतलब समझ लीजिए, अब भगवान विष्णु खुद उठकर खड़े हो गए थे राम मंदिर की योजना के लिए। इसके बाद राम मंदिर के मुद्दे पर यह कहना बहुत मुश्किल हो गया कि कहाँ राजनीति की सीमा खत्म होती है और कहाँ धर्म की टेरिटरी शुरू होती है। शहाबुद्दीन ने एक और बात बताई। शिलान्यास के लिए विश्व हिंदू परिषद ने जो जगह सिलेक्ट की थी वह विवादित जमीन थी और इलाहाबाद हाई कोर्ट में ऑलरेडी सारे केसेस क्लब करने के बाद सुनवाई चल रही थी। कोर्ट ने सरकार को स्टेटस क्वो मेंटेन करने के लिए आदेश दिया था। उस समय सवाल यह उठा कि क्या राजीव गांधी की कांग्रेस सरकार पॉलिटिकल करेज मस्टर कर सकेगी इसको रोकने के लिए। चुनाव के पहले ये क्लियर हो गया था कि हिंदुओं में एक बहुत बड़ा तबका राम मंदिर के आंदोलन को सपोर्ट करने लगा है। इन हालातों में क्या सरकार शिलान्यास को इलीगल डिक्लेयर करके कार्यक्रम को रोक सकेगी? बात सिर्फ राजनीतिक साहस की नहीं थी, बात थी पॉलिटिकल कन्विक्शन की। किस हद तक कांग्रेस में कम्युनल ताकतों से लड़ने की क्षमता थी। ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा नहीं था। 1980 के दशक के शुरू से ही पहले इंदिरा गांधी और बाद में राजीव गांधी, इन्होंने कम्युनल फोर्सेस के साथ कॉम्प्रोमाइज किया। हम लोग कश्मीर में इंदिरा गांधी के 1983 असेंबली चुनाव की रणनीति का इंपैक्ट अभी भी भुगत रहे हैं।
सब ये जानते हैं कि राजीव गांधी ने शाहबानो के मुद्दे पर कंजर्वेटिव फोर्सेस के साथ कॉम्प्रोमाइज किया था और ये एक बहुत बड़ा कारण था sagh parivaar को उत्साहित और उत्तेजित करने का। जैसे जैसे चुनाव और शिलान्यास की तारीख पास आती गई, अटकलें बढ़ती गई कि क्या राजीव गांधी में पॉलिटिकल करेज होगा इसको रोकने का। अल्टीमेटली सरकार ने लीगल दांव पेच लगाकर कोर्ट को बता दिया कि शिलान्यास का एग्जैक्ट स्पॉट विवादित नहीं है और कार्यक्रम परमिसेबल है। मैं उस दिन वहां था, मैंने देखा था विश्व हिंदू परिषद के उत्साहित कार्यकर्ताओं को मनुष्य की हड्डियों के साथ नृत्य कर रहे थे। ये जमीन दरअसल एक पुराना कब्रिस्तान थी, गंज शहीदा उसका नाम था। उसकी कहानी और लंबी है और बहुत पुरानी है, किसी और दिन बताएंगे। अगली सुबह होटल में टीवी पर फॉल ऑफ बर्लिन की तस्वीरें देखी हम लोगों ने। एक तरफ जर्मनी में लोग घोस्ट्स ऑफ द पास्ट को दफना रहे थे और हम हिंदुस्तान में गड़े मुर्दे उखाड़ रहे थे। राजीव गांधी अगर हिम्मत दिखाते और शिलान्यास ना होने देते तो अयोध्या की कहानी कुछ और होती। नमस्कार।